उन्हें राजनिती को अलविदा कहती आ है, अब उन्हें राजनिती में वापसी नहीं करेंगी। तो देखे शेक हसीना के शाने के बाद से अब जो देश के हलात है वो देखे किस तरीके के नसर आ रहे हैं बांगलादेश में ऐसे हलात हैं और ऐसे में शेक हसीना के जो बेचे हैं उन्होंने अब बड़ा भयान दिया है और उन्होंने काया कि अब राजनिती में वापसी नह ने ये कहा है। उन्हों ने कहा है कि शेक हसीना अपने नित्रतों के खिलाप होएं वित्रों से बहुत निराज रहे हैं। वो नसर आई। तो बंगलादेश में लगतार शौथी बार। ये दावा किया गया है उनकी बेचे की तरफ से और बताय चारा है कि जो तरीके से हलात बिगड़ रहे थे उससे नाखुष ते शेक हसीना। मर्थक खालिदा जिया को जेल से रिहा करने के आदेश ले दिये गएं। ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। ये तस्वीर है इस बांगलादेश की सियासत की जहां पर 15 मिनट में तक टापलट होता है। उसके बाद से सीख हशीना देश को छोड़ देती है। जो तस्व उसी देश की राशनती खल्चल के बीच लगतार के अंदर सरकार की भी नज़र हुए। लोगों ने हंगामा किया। ढाका में आवामी लीक के दप्तर में आग लगा दी गई। और आवामी लीक के सांसदों के घर पर भी हमले हुए आजजनी हुई। सूत्रों के मताबिक बांगलादेश नेशनलिस्ट पार्टी के कारवाग प्रमुक और खालिदा सिया के बेटे तारिक रह्मान की आईएसाई से साथ गाट के सबूत मिले हैं। बताय चारा है कि खालिदा सिया के बेटे ने लंदन में आईएसाई के साथ मिलकर ऑपरेशन रिचेम चेंज तयार किया था जिससे बांगलादेश में पूरा किया गया। हूपया रिपोर्ट के मुताबिक साओधी अरब में तारिक रह्मान और आईएसाई अधिकारियों के बीच बैठकों के सबूत होने का दावा बांगलादेश के अधिकारी कर रहे थे। हूपया रिचारियों के साथ बैठक करके कड़ी निगरानी का निरदेश टिया है। हूपन कराय जाने को लेकर मजटेट की तेनाती की गई है, पुलीस बल तेनात रहेंगे, साथ ही सभी परिच्छा के अंदरों पर जो जहां भी परिच्छा भववन में परिच्छा होगा, वहां से सी टीवी कैमरा लगाया गया है, ताकि कहीं कोई कदाचार की कोई गुंज जस्तर से हम लोग सभी सेंटर का माइनूट्री वेरिफिकेशन किया, उसके पश्चात सभी सेंटर पर दो दो पुलिस पदादीकारी और प्रयाप्त संख्या में मजटेट एवं पुलिस बल की परतनिक्ति की गई है, सेक्योरिटी के साथ, बिल्कुल ट्रांसपरिंसी के साथ हम लोग करने जा रहे हैं, इसमें जॉइंट ओर भी तयार हो गया, और सातों सेंटर में हम लोग का सेक्योरिटी 200 परसंट हम लोग रखेंगे, इसमें कोई भी परिक्षार्थी को भी कोई इश्यू नहीं होगा, औ पर इसको हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से कर लेंगे। पर इसको हम लोग बहुत ही तरीके से कर लेंगे। पर इसको हम लोग बहुत ही तरीके से कर लेंगे। और सोसल मीडिया का उपयोग उसके द्वारा किया जा रहा है। और लोगों को जोर करके उससे पैसे की उगाही की जा रही है। इस मामले को काफी गंभीता से लिया गया। इस में लगतार हो रही पारिश के बाद पुनपुन और सोन नदीव फान पर आ गई है। जिसको लेकर टीम ओवर्शा सिंग ने चला प्रशासन के पूरी टीम के साथ दोनों नदीओं का निरिक्षण किया। और बाड़ की आशंका को देखती वे सीओ और बीडियो को इलाके से सचे इलाके गाउ में हाई अलर्ट के साथ कड़ी शितावनी देने का निरिक्ष दिया। साथिस जला प्रशासन ने जिया लिप्टीम को भी अलर्ट रहने का निरिक्षण किया गया। कलेर ब्लॉक और अर्वल ब्लॉक में विबिन लोकेशन को देखा गया है और पाया गया है कि सोन नदी का चलसतर बढ़ा हुआ है। लेकिन जो इंजीनियाज है फ्लाट कंट्रोल डिविजिन के उनको लगातार उस पर निगरानी एतु ने देशित किया गया है। आपदा प्रभारी द्वारा भी निगरानी रखी जा रही है। SDRF टीम की प्रतिनियुक्ती ये तु अनुरोध पत्र बेजा गया है। प्राप्ति होने के पश्चात अगरेतर कारवाई की जाएगी। पिछले दिनों लगातार हुई बारिश और इंदरपूरी बराज से पानी छोड़े चाने के कारण सुन नदीव फान परे। और अंगबाद के बारून और दाउद नगर के सुनकटिय इलाकों में कई एकड में लगी सब्ची की खेती चूप गई है और वहीं भगवान बिगा में नौ मच्छवारे और सब्ची उत्पादक के सान चीले पर ही फस्वे थे जिने दाउद नगर प्रशासर ने नाव भ बड़ी खबर है जहां चार घंड में फिर से मौनसून सक्रिये होका पिछले दो दिनों से मौनसून कमचोड परा है आज चेहराची, सिम्जेगा, सराइकेला, खरसावा, बुकारो, धनबाद, जांताडा में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है साथ अगस्त को कड़वा, पलामू, लातेहार, नोहरदग्गा, गुमला समित पेज़ जलों में भारी बारिश का अलर्ट है, मौसम विभाग के मताबिक पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक बारिश खरसावा में होकी